लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए।
हाय फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतिभा, My recipe में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही soft और tasty dahi bade. फ्रेंड्स, अगर आपके dahi bade soft नहीं बनते हैं तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आज आपको वो सारे टिप्स बताऊंगी जिससे आपके dahi bade बिल्कुल soft बनने लगेंगे। तो चलिए अब हम दही बड़ा बनाने की सामग्री देख लेते हैं कि हमने यहाँ पर क्या क्या लिया है। हमने यहाँ लिया है एक लीटर दूध का हमने दही जमाया था, उसको हमने मिक्सी के जार में फेंट कर ले लिया है। फेंटते समय मैंने इसमें एक चम्मच चीनी भी मिलाई थी। फ्रेंड्स, यहाँ हमने लिया है दो कप उड़द की दाल। ये जो धुली उड़द की दाल होती है, इसको मैंने चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। उसके बाद अच्छे से धोकर इसको मैंने पीस लिया है। जितना महीन पेस्ट हो सकता है मिक्सी में मैंने उसको बनाकर ले लिया है। और लिया है हमने सफ़ेद नमक, हींग, काला नमक, काली मिर्च का पाउडर, भुना हुआ धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काजू और किशमिश। फ्रेंड्स, अपनी मिक्सी से निकालने के बाद हम अपनी दाल को देखते हैं कि हमारी दाल कैसी आई है और फिर इसको हम अपने हाथ से ही थोड़ा सा इसको फेंट लेते हैं। इस तरह से हम फेंटेंगे, एक ही डायरेक्शन में करते हुए हम अपनी दाल को फेंटेंगे। और हमारी दाल दही बड़ा बनाने के लिए रेडी हो गई है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए बड़ा एक आसान तरीका होता है कि थोड़ा सा बैटर हम हाथ में लेके पानी में डालते हैं। देखेंगे कि हमारा बैटर अगर तुरंत ऊपर आ जाता है तो समझिए कि दाल दही बड़ा बनाने के लिए एकदम रेडी है। अगर ये नीचे ही बैठ जाता है तो अभी समझिए कि हमारी दाल को और फेंटना बाकी है। तो चलिए अपनी दाल को हम चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये दाल हमारी पानी में ऊपर तैर रही है। इसका मतलब है हमारी दाल फिट चुकी है। इसको हम निकाल लेते हैं। फिट चुकी है, इसको अब हमें और नहीं फेंटना है। तो अगर आप भी ऐसे चेक कर लीजिए, अगर आपकी दाल पानी में ऊपर तैर के आ जाए तो आपकी दाल समझ लीजिए कि दही बड़ा बनाने के लिए रेडी हो गई है। तो चलिए इसके दही बड़ा बनाते हैं।
दाल को हमने पीसते समय इसमें दो पिंच हींग भी ऐड की थी, क्योंकि हींग डालने से क्या होता है कि उड़द दाल जो गैस्ट्रिक होती है वो हमको फिर नुकसान नहीं करती है, वो गैस्ट्रिक नहीं होती है फिर।
तेल हमारा गरम हो रहा है, इसको हमको मीडियम फ्लेम पे ही गरम करना है। यहाँ हमको तेल ज़्यादा गरम नहीं चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि हमारे दही बड़े ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे, जो कि खाने में बहुत ही बेकार लगेंगे। हमने यहाँ पे जो काजू किशमिश लिया है वो अपनी दाल में हम ऐड कर देंगे, ताकि हम दही बड़ा जब हम खाएं तो बीच बीच में जब हमारे मुंह में काजू किशमिश आता है तो बहुत ही अच्छा फील होता है। हमारा तेल गर्म हो गया है तो अपनी दाल को हम थोड़ा सा ऐसे फेंटेंगे ताकि हमारा जो काजू किशमिश हमने डाला था वो दाल में मिक्स हो जाए। और मीडियम साइज़ के दही बड़े हम बनाना शुरू करते हैं। इस तरह से डालते जाइए आप एक एक दही बड़ा। थोड़ा दूरी पर डालिएगा, नहीं तो क्या होगा ये दही बड़ा आपस में चिपक जाते हैं तो फिर इनको कढ़ाई में थोड़ा अलग करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए आप इनको थोड़ा थोड़ा दूरी पर डालिएगा। हमारे दही बड़े अच्छे से तल रहे हैं। अब इनको आप धीरे धीरे ऐसे घुमाते जाइए और फ्लेम को मीडियम ही रहने दीजिए। यहाँ पे एक पैन पे आप थोड़ा सा पानी को गुनगुना करके रख लीजिए और उसमें ये हींग और नमक डाल दीजिए और इसको घोल दीजिए चम्मच से। इससे क्या होगा कि हम जब दही बड़ा कढ़ाई से निकालेंगे तो सबसे पहले हम पानी में ही डालेंगे। जब पानी में वो फूल जाएंगे फिर उसके बाद हम वो दही में डालेंगे। हमारे दही बड़े अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम इनको निकाल के पानी में डाल देते हैं। तो चलिए अब इनको हम पानी में डालते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच डाल लेते हैं। हमने यहाँ पे जो दही बड़ों को पानी में डाला है, इससे क्या होगा कि हमारे दही बड़ा बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। देखिए हमारे दही बड़ा कितने अच्छे से पक रहे हैं। इसके ऊपर हम थोड़ा थोड़ा ऑयल डालते जाते हैं। ये देखिए हमने पानी में जो हींग डाली थी तो उससे जो हमारे दही बड़े हैं ना उसमें हींग का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने लगता है और इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो भी पानी में रह जाता है, तो इसलिए हम दही बड़ों को पानी में ज़रूर डालते हैं।
हम अपने दही बड़ों को हल्का सा प्रेस करके इसका पानी निकाल के अपने दही में डाल देंगे।
हमारे सेकंड बैच के भी दही बड़ा रेडी हो गई है, तो हम इनको निकाल के भी पानी में डाल देंगे। हमारे दही बड़े बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो मैं आपको एक दही बड़ा काट कर दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको काट कर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट दही हम दही बड़ा बना है हमारा कि आप खाएंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, कुछ टिप्स मैंने आपको बताए यहाँ पे कि आपका दही बड़ा सॉफ्ट कैसे बनेगा। अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो आपके घर पे भी आप ऐसे ही दही बड़ा बना पाएंगे और एंजॉय कर पाएंगे। तो चलिए इनको सर्व करते हैं। सबसे पहले डालेंगे इस पे हम मीठी चटनी। इस चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूँगी, जिसको आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी मीठी चटनी डालेंगे। ये अमचूर की मीठी चटनी है जो जिसको मैंने गुड़ के साथ बनाया है। ये भुना हुआ धनिया जीरा पाउडर है, अब हम इसको डालते हैं। काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं आप। ये काला नमक, नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारा दही बड़ा बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। तो बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।